हलो एवरिबन आई ये बात करते हैं स्मार्ट पेलेस 2 के अंदर एफ स्क्वेर की कम्पूटेशन की जब स्मार्ट पेलेस 3 का 3 वर्जन आया तो इसमें बहुत सारी चीज़ें नहीं एड़ किये गए थी जिसके अंदर कुछ चीज़ें थी एफेक्ट साइज निकालना तो ये स्मार्ट पेलेस 3 के अंदर है एक बार क्विकली देख लेते हैं मेरे पास पुराना मोडल है क्वालिटी लिड्स टू लोयल्टी लिड्स टू सर्टिसफेक्शन और बेहबरिल इंटेंशन इनमें छे छे पांच और चार अर्ग लग स्टेटमेंट्स हैं तो जब हम इसको रन करते हैं PLS अल्गोरिथम को तो PLS अल्गोरिथम के अंदर अमंग मैनी तिंक्स तो एक चीज यह भी निकाल के देता है कि एक तो लेटेंट वेरिबल देता ही है यह यह अपके कंस्ट्रक्ट के स्कोर है इन्हीं को हमें यूज करना है और यहां एप स्क में इससे पहले हम इसके calculation देखें आप एक चीज देखें model के अंदर मेरे total dependent variable कितने है तो एक तो लोयल्टी है जो depend करता है quality के उपर second satisfaction है incoming arrow से गेने के हम dependent variable तो इसमें दो है loyalty और quality और behavioral intention इसमें तीन है तो इसका मतलब यह जब भी हम F2 निकालेंगे यह DV के perspective से निकलेगा त तो लोयल्टी पे सरफ एक है satisfaction पे दो है loyalty और quality और behavioral intention पे तीन है यह हम निकालेंगे तो अभी हम काम कर रहे है smart PLS 2 के अंदर इसके अंदर ऐसा कोई option है नहीं तो इसके अंदर कुल मिला के चार option है PLS algorithm, Femix, Bootstrapping, Blindfolding तो अभी हम PLS algorithm कर लेते हैं और basic purpose है मुझे इनका score चाहि यह score है तो मैं यह score को मैंने copy कर लिया और copy करके मैं यहां ले आया एक्सल के अंदर तो behavioral intention की 0.7388 दुबार चेक कर लें और satisfaction की 0.2156 यह है एक बार last भी cross check कर लेते हैं last value है behavioral intention की 1.7862 और 2.0257 इन से हमें निकालना है तो यह हमें थोड़ा सा Excel का यूज़ करने बाला हूँ तो एक बार quickly देख लेते हैं Excel में क्योंकि हमें functions लिखने हैं और functions के अंदर हम arguments से देते हैं जिसके अंदर डॉलर वगरे यूज़ करते हैं तो उसको avoid करने का एक तरीका name manager तो मैंने यहां पे click किया और Ctrl Shift F3 यह पूछ रहा है create name from the selection इसका मतलब है यह जो A2 से लेके और A101 तक है इसका नाम BEHIN आ इसी तरह से B column के अंदर B2 से B101 का नाम loyalty आजाएगा तो यह in one go हो जाता है is valid okay तो एक बड़ी देखें Ctrl F3 कोई पहले से तो नहीं नहीं तो हमें एक बड़ी select करके और अब Ctrl Shift F3 करते हैं टॉप रों से अब मैं यूज करता हूँ मैं थोड़ा से इसे बड़ा कर लेता हूँ एक्चली इसमें Excel का यूज ज्यादा है एक स्क्वेर तो जब ही आ जाएगा तो आर स्क्वेर के एक डिरेक्ली हम पर फर्मूला है RSQ आर स्क्वेर नोन वाई अब मेरा देखें फर्स्ट मैं ले रहा ह अपने चीज़े नोट की बीटू से वी 101 तो यह पूरा लोयल्टी वाला कोपी हो गया ने देखिए 101 तक यह एकठा और इसी का मैंने एक नाम रखा वह है इसका नाम मैंने रखाव है लोयल तो जब मैं लोयल लिखता हूँ तो भी यह जाता है तो अब यह इजी हो गया मेर इसी तरह से सटिस्फेक्शन के लिए हमें निकालना है पहले लोयल्टी के साथ तो इस इकल टू आर्सक्यू सेट लोयल तो यह नेम मैनेजर से जब हम कोई नेम बना लेते हैं तो वह हमारा इस डॉप मेनू में दिखने लग जाता है जैसे से आगे नहीं हाँ और कॉलिटी तो जैसे फंक्शन साते हैं वही पर कॉलिटी तो यह हो गया अब मुझे दोनों का मिला के निकालना है यह आर्सक्यू से नहीं निकलता है आर्सक्यू सिर्फ एक डिपेंडेंट एक इंडिपेंडेंट पर काम करता है इसके लिए थोड़ो सा मैं यहां आपको दिखा देता जाह हूँ यह MmS अगल के वीडियो बनाये वह इस मुल्टिपल इग्रेशन को रुन करने का फंक्शन ऐस्ट लायन अस्टी लाइन एस्टी डिपेंडेंट वेरियेबल है स्यूर्दिस्टरेक्शन सेट कोमा और इंडिपेंडेंट है कॉलिटी और लोल्टी यह मुझे मैं करना पड़ेगा यहां तक नेक्स्ट थर्ड अर्गुमेंट है इसका कॉंस्टेंट वगरा चाहिए क्या हां चाहिए वन वन का मिलब टू होता है और स्टेटिस्टिक्स यह भी चाहिए वन तो इसमें सिर्फ एक चीज आएगी अब आपके जितने इंडिपेंडेंट वेरिव एंटर तो यह थोड़ा सा एक इसका लंभा प्रोसेजर है लाइन एस्टिमेशन फंक्शन एरे फंक्शन है तो हम एक डिपेंडेंट एक इंडिपेंडेंट एक बार क्विक्ली देख लिए इसमें इस इकल टू लाइन एस्टिमेशन साटिस्फेक्शन है डिपेंडेंट व वेल्यू regression coefficient है उल्टा चलता है यहाँ दूसरे का पहले quality यह loyalty का है तो अब कैसे करना है हमें जितने number of independent variable हैं मेरे पस दो थे यहाँ तो तीन कॉलम सेलेक्ट करें यहाँ वेल्यू आएगी हमारी constant की यहाँ वेल्यू आएगी मेरे first की first IDV1 की और यहाँ आएगी IDV2 की उल्टा चलता है यह तो तो तीन तो यह होगे और और पांच हमें रोज सेलेक्ट करनी है इसके बाद प्रेस एफटू रीनियम के लिए और कंट्रोल शिफ्ट एंटर यह पांच यह जा जाती है तो इसमें से जो मुझे चाहिए यह हैं इनके कोफिशेंट आप रिग्रेशन करके द कर कितना आ रहा है यह एक एफ वैल्यू है और यह बाकी के डिग्रियू फिर्डम एक्सेक्ट रवाकी वैल्यू तो एक और वीडियो है आप उसमें देख लिजेगा तो अब मुझे क्या करना है इस सारे में से इतने में से मुझे सिर्फ यह उठाना है तो यहां मैं यूज जिरो वन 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 ये तो हो गया मेरा इंडेक्स के अंदर फर्स्ट के कहां से डाटा उठाए और थ्री वन थर्ड रो से पहला उठाए यह बेसिकली मैं आर स्कूर की वैल्यू ले आया अगर आपको यह नहीं समझा रहा आप इस डाटा सेट के साथ फटा-फट अपना यहा हो ओ बीहेवीराल इंटन्शन लिपेंट्स अन से डिस्पेक्षान यहें सेटेंड हो गया हमारा दिएवेवराल इंटन्शन 라re till आटर्ड हमेरा सट अने किस सुन 8 ओर ओ घ्री ज हमारी चीज़ा है आहरा सबका मिला के होगा अब देखते हैं हमारा formula क्या है formula हमारा है r square included minus excluded divided by 1 minus included तो अब एक पर पहला यह देखते है loyalty वाला इस case में हमारे पास loyalty पे सरफ 1 है तो अगर इसको exclude करेंगा तो कुछ बचेगा ही नहीं तो उस case में तो यह हमारा हो गया formula अगर 1 ही है तो हमारा formula बना r square included is equal to r square included तो यह खुदी है जब आपने loyalty को लिया quality को लिया तब excluded कोई नहीं है divided by 1 minus this value तो यह value आगे 7264 अब 2 के अंदर तो है नहीं 3 में सिसकों confirm कर लेते हैं loyalty के उपर 7264 अब quickly एक बार satisfaction पे देख लें satisfaction के उपर हमारे 2 है एक loyalty एक quality अब इसका एक एक का निकलेगा दोनों का वो कैसे निकलेगा यह loyalty का quality का r square और यह दोनों का r square अब यहाँ quality के लिए मैं उपर देखे लगाता हूँ formula is equal to 1 minus included included मतलब दोनों का यह वाला value divided by ठीक लगा है कि formula नहीं गलत कर दिया है included minus excluded तो exclude में जब quality को छोड़ दिया तो सरफ loyalty का रहा है this divided by 1 minus this value so यह आया 0.004 quality का check it out 0.004 satisfaction पे quality का loyalty का भी निकल के देखते हैं is equal to r square included जो की total का है minus excluded तो loyalty को जब छोड़ दिया तो excluded में सरफ quality का बचा divided by 1 minus included तो यह value आगे 2766 loyalty का so 2766 यह तीन decimal place तक ही है आप decimal place यहां से बढ़ा भी सकते हैं so 276633 वही है अमारा आगे और इसी तरह जब इसका निकालेंगे तो हर एक का अलग पहले तो इन तीनों का एकठा निकालना पड़ेगा फिर उसमें से हम वही नीचे तो आएगा 1 minus total का उपर आएगा this minus जो बाकी का दोनों को लेंगे उससे आजाएगा so इसका interpretation ऐसे लिखा जाता है कि अगर आपकी f value अराउंड 0.02 है एक्सल से थे काम बहुत तेज हो जाएगा और अगर लाइन एस्टिमेशन फंक्शन कर लें बहुत अच्छी बात है वरना डाट के अंदर डाटन से टूल पैक से फिकली इन चीज को कर देजाएगा multiply regression का रस्वार स्क्राइब बाकी ने चलीए सो एब उस्वाइब मनुली आफ लोगुजाएब थी होइस स्मार्ट पेल इस्टो यूज आएब स्वाइब तो शायद आपके यह काम आएगा क्या घूएब्स अ शॉय जमत चाहिए यौत अब बीन